Kannauj में अतिरिक्त दहेज में दो लाख रुपए, बाइक और सोने की चेन की मांग पूरी न होने पर पत्नी की हत्या करने के मामले में फास्ट्रैक कोर्ट ने आरोपी पति, जेठ और जेठानी को सजा सुनाई है। जज मुकेश कुमार सिंह ने तीनों आरोपियों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। इसके साथ ही सभी पर पंद्रह पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया है। आरोपी पति जेल में बंद है, जबकि सजा सुनाए जाने के दौरान जेठ जेठानी जमानत पर थे। जज के सजा सुनाने के बाद जेठ और जेठानी को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच पड़ताल करने के बाद आरोप पत्र कोर्ट में दाखिल किया। आरोप साबित होने पर न्यायालय अपर सत्र न्यायाधीश फास्ट्रैक कोर्ट के जज मुकेश कुमार सिंह ने पति प्रदीप कुशवाहा, जेठ ब्रिज मोहन और जेठानी पप्पी देवी उर्फ सुनीता को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate JMDNewsFLASH.